सभी किसान भाइयों का आपके अपने YouTube channel Vijesh agriculture में स्वागत है। सभी किसान भाइयों को मेरा नमस्कार। आज हम बात करेंगे सिजेंटा कंपनी के वर्टागो कीटनाशक के बारे में और साथ ही जानेंगे इसका उपयोग हम कौन कौन सी फसलों पर कर सकते हैं, इसके मोड ऑफ एक्शन के बारे में, यानी ये कार्य कैसे करता है और इसका डोज यानी फसलों में कितने किलो प्रति एकड़ तक हम इसका उपयोग कर सकते हैं और साथ ही जानेंगे इसके प्राइस और भी महत्वपूर्ण जानकारियाँ। किसान भाई, अगर आप Vijesh Agriculture पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ लाइक एवं सब्सक्राइब ज़रूर करें। अगर आपने पहले सब्सक्राइब कर दिया है तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद। सबसे पहले हम बात करेंगे वर्टागो कीटनाशक के मोड ऑफ एक्शन के बारे में, यानी ये कार्य कैसे करता है। तो वर्टागो एक नई पीढ़ी का दानेदार कीटनाशक है जो हर फसल में उत्कृष्ट नियंत्रण और लंबे समय तक सुरक्षा प्रदान करता है। वर्टागो हरी भरी स्वस्थ फसल के साथ अतिरिक्त उत्पादन, टिलर और प्रचुर जड़ से विकास में मदद करता है। इसके बाद हम बात करेंगे इसके टेक्निकल कंटेंट के बारे में। तो इसमें दो तरह के टेक्निक शामिल है। पहला टेक्निक है थियामेथोक्सम वन परसेंट और दूसरा टेक्निक है क्लोरेंटानिलीप्रोल zero point five percent G R यानी ग्रेनुअल फॉर्म में आता है। और साथ ही सिस्टमेटिक इंसेक्टिसाइड भी है जो जड़ों के द्वारा कार्य करता है। इसके बाद हम जानेंगे वर्टागो इंसेक्टिसाइड को कौन सी फसलों में देना है और किस प्रकार देना है ताकि देने में आसानी हो और एक एकड़ में कितना किलो प्रति आना चाहिए। तो सबसे पहले हम बात करेंगे इसे कौन-कौन सी फसलों में देना है। तो इसे हम सोयाबीन, कपास, धान, मक्का, गन्ना इत्यादि फसलों में हम इसका उपयोग कर सकते हैं। अगर हम मात्रा की बात करें तो वर्टागो इंसेक्टिसाइड को एक एकड़ में ढाई किलो वर्टागो और साथ में 50 किलो यूरिया मिक्स करके ऊपर से छींटना है। अगर यूरिया या किसी उर्वरक के साथ मिलाएंगे तो छींटने में ज़्यादा आसानी होगी। और ध्यान रहे, बुआई से 20 दिनों बाद इसका उपयोग होना चाहिए। इसका उपयोग के बाद पानी छोड़ना बहुत ज़रूरी है क्योंकि ये सिस्टमेटिक इंसेक्टिसाइड है, यानी ये जड़ों द्वारा इंसेक्ट को कंट्रोल करता है। इसके बाद हम बात करेंगे वर्टागो इंसेक्टिसाइड कौन-कौन से कीटों का नियंत्रण करता है। तो वर्टागो इंसेक्टिसाइड तना छेदक, leaf miner, picworm, leaf hopper, white fly और भी अन्य तरह के कीटों का ये नियंत्रण करता है। अगर इसके प्राइस की बात करें तो ढाई किलो का पैक एक हज़ार साठ रुपये के समथिंग मार्केट में अवेलेबल रहता है। थोड़ा बहुत प्राइस लोकेशन के अनुसार ऊपर नीचे देखने को मिल सकता है। किसान भाई, अगर आपको वर्टागो इंसेक्टिसाइड के बारे में जानकारी सही लगी हो तो प्लीज़ लाइक एवं सब्सक्राइब ज़रूर करें।